Hey guys and welcome back to another video. आज ये वीडियो इसलिए आप लोगों के लिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ये जो Visa है जिसमें आप विदाउट Job Germany मूव कर सकते हैं, हाँ ये मजाक नहीं है, ये जो है वो फाइनली लॉन्च हो गया है 1 जून से। That means अब आप लोग अपनी एप्लीकेशन ऑफिशियली फिल कर सकते हैं और आपकी एप्लीकेशन उन्होंने चूज़ कर ली तो आप Germany एक साल के लिए आ सकते हैं, जॉब सर्च कर सकते हैं और अगर आपको जॉब मिल गई तो आपका job search visa like opportunity card जो है वो वर्क परमिट में कन्वर्ट हो जाएगा। इसी के बारे में मैं आज आप लोगों से फर्दर इंफॉर्मेशन शेयर करूंगी। पहले के वीडियोस नहीं देखे तो देख सकते हैं। मेरा नाम है सुरभि और मैं यूरोप की अपॉर्चुनिटीज़ आप लोगों के सामने लेके आती हूँ। प्लस स्टडी अगर आपको करना है तो स्टडी के ऑप्शंस बताती हूँ और भी काफ़ी सारे लाइफस्टाइल वीडियोज़ हमारे व्लॉगिंग चैनल पे है, वो आप लोगों को जो है आपको देखने मिलते हैं। बाकी अगर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, शेयर कर लो जो भी इंटरेस्टेड होंगे आपके फ्रेंड्स फैमिली में से, क्योंकि बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन इसमें मैं शेयर करूंगी। आज हम बात कर रहे हैं Opportunity card Chancenkarte के बारे में। ये एक जॉब सर्च Visa है जो कि एक साल का मिलेगा, जिसमें आप जो है वो जॉब सर्च कर सकते हैं यहाँ पर, साथ ही साथ पार्ट टाइम जॉब भी कर सकते हैं। ये पर्टिकुलर Visa जो है ये एक पॉइंट बेस्ड सिस्टम के ऊपर बेस्ड है। जैसे कनाडा का पॉइंट बेस्ड सिस्टम है, यूएस का पॉइंट बेस्ड सिस्टम है, ऐसे ही Germany ने अपना खुद का पॉइंट बेस्ड सिस्टम के बेसिस पर ये पर्टिकुलर Visa जो है वो स्टार्ट किया है। Because ये 2024 में स्टार्ट किया है तो बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो यहाँ पर आप लोगों के लिए आने वाली है। आप जब diplo.de की वेबसाइट जो कि ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर चेक करोगे तो आपको देखने मिलेगा यहाँ पर है काफ़ी सारा स्किल्ड labour की shortage and because point based system है वो कुछ पॉइंट्स के बेसिस पर आपको एलिजिबल हो आप या नहीं हो वो बताएगा। उसके लिए ये कैलकुलेटर है जिसमें आप चेक कर सकते हो कि आप एलिजिबल हो या नहीं हो। पर उससे पहले मैं आपको ये बता देती हूँ कि ये जो एलिजिबिलिटी है ये बेस्ड ऑन कुछ फैक्टर्स पे डिपेंड करेगी। इन केस अगर आपके पास कुछ मिसिंग है तो आप वो स्किल्स जो है वो इम्प्रूव कर सकते हो या ऐड कर सकते हो। सबसे पहली बात, आपकी जो डिग्री है वो रिकग्नाइज्ड है या नहीं। आप यहाँ पर कुछ इंस्टीट्यूट्स होते हैं वो डिग्री अगर नहीं है रिकग्नाइज तो आप रिकग्नाइज कर सकते हैं।
करवा सकते हैं। लाइक फॉर एग्ज़ाम्पल, मेरी डिग्री जब मैं यहाँ पर आई थी तो रिकॉग्नाइज थी, तो मेरी ऑलरेडी उनके गवर्नमेंट वेबसाइट में रिकॉग्नाइज्ड में आ रहा था, तो मुझे रिकॉग्नाइज नहीं करवानी पड़ी। तो that means यहाँ पर जो सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते थे और जो सब्जेक्ट्स मैंने पढ़े थे वो इक्विवेलेंट थे। पर कुछ कुछ डिग्रीज़ में ऐसा नहीं होता है और कुछ कुछ डिग्रीज़ इनके लिस्ट में नहीं होती हैं, तो आप जो है वो रिकॉग्नाइज्ड करवा सकते हैं अपनी डिग्री, जो सबसे पहली इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है। अगर आपके पास कोई ट्रेनिंग डिग्री है 2 साल की तो भी आप ये Visa apply कर सकते हैं, वो भी आपको रिकॉग्नाइज़ करवाना पड़ेगा। कुछ चीज़ें अगर मिसिंग है आपकी डिग्री में तो आप वो एडिशनल पढ़ सकते हो और वो डॉक्यूमेंट्स उनको सबमिट कर सकते हो। तो ये हो गई एक सिंपल बात। दूसरी चीज़, because Germany है तो जर्मन की भी एक अलग इम्पोर्टेंस है। अगर आपकी A1 तो इम्पॉर्टेंट है ही है, बट आपको अगर B2 या C1 level की जर्मन आती है तो ये आपको काफ़ी ज़्यादा पॉइंट देगा। एंड B2 level की अगर इंग्लिश आती है, फ्लुएंट इंग्लिश है, तो ये भी आपको एक पॉइंट देगा। इसके अलावा आपके स्पाउस ने भी टुगेदर आपके साथ जो है वो Visa apply किया है या वो स्किल कैटेगरी में आते हैं या आती है, उससे भी ये जो है आपके पॉइंट इंक्रीज़ करेगा। इसके अलावा आपको अगर 5 साल का एक्सपीरियंस है और आप उसका प्रूफ दिखाते हैं तो ये भी आपके जो पॉइंट्स है वो इंक्रीज़ करेगा। इसके अलावा अगर आप पहले से ही आपकी कोई हिस्ट्री है यहाँ रहने की तो वो भी आपको जो है वो इंक्रीज़ करेगा। तो ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो कि वो मैं मेंशन कर दूँगी और मैंने पहले भी बताया है वीडियोस में, उस पर डिपेंड करेगा कि आपके पॉइंट्स जो हैं वो कितने बनेंगे। तो मैं आपको एक बात बता देती हूँ कि अनस्किल्ड कैटेगरी में मिनिमम 6 पॉइंट अगर हैं आपके तो आप एलिजिबल हैं, और 6 पॉइंट लाना कोई बड़ी बात नहीं है। 6 पॉइंट जो है वो 2 या 3 चीज़ के बेसिस पर ही आप जो है वो स्कोर कर सकते हैं। तो ये गुड न्यूज़ है कि ये बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है कि आप 6 पॉइंट जो है वो स्कोर कर सको, because कुछ ही चीज़ अगर आपको आती है, जैसे B2 level of German अगर आपको आती है, आपके पास एक्सपीरियंस है प्रीवियसली, आप अगर पहले से यहाँ पर रहे हैं, आपने फंड्स दिखाए हैं और आपकी क्वालिफिकेशन रिकॉग्नाइज्ड है, इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन है, उसी के बेसिस पे आप 6 पॉइंट जो है वो स्कोर कर सकते हैं। तो सबसे पहले जाके ये जो Chancenkarte कैलकुलेटर है इस पे आप अपना स्कोर चेक करो, अपनी जो भी ऑनेस्टली जो सही सही इन्फॉर्मेशन है वो डालो और उसके हिसाब से आपको आपका स्कोर पता चल जाएगा और आप एलिजिबल हो या नहीं हो वो पता चल जाएगा।
बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर कुछ इंक्रीज़ करना है, लाइक ऐड करना है, जैसे जर्मन हो गई या इंग्लिश हो गई या एक्सपीरियंस और गेन करना है, तो वो आप अभी भी कर सकते हो क्योंकि अभी भी चांस है आपके पास। स्किल कैटेगरी में ऐसा कोई पॉइंट बेस नहीं है। अगर आप स्किल कैटेगरी के अंडर में आते हो तो आप Opportunity card जो है वो राइट अवे जो है वो अप्लाई कर सकते हो। स्टिल आपको A1 level of German language की ज़रूरत होगी, तो अगर आपने जर्मन स्टार्ट नहीं करी तो एटलीस्ट A1 कर लो, क्योंकि इस पर्टिकुलर Visa के लिए आपको A1 आना बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आप B2 या C1 तक चले जाते हैं तो आपके लिए बहुत ही इजी हो जाएगी यहाँ की लाइफ। अब मैं आप लोगों को ये बताना चाह रही हूँ इस पर्टिकुलर वीडियो में कि आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैंने ऑलरेडी बता दिया है। अगर एलिजिबल नहीं हो तो निराश होने की कोई बात नहीं है, क्योंकि आप अभी भी अपनी जो स्किल्स है वो ऐड कर सकते हो, जैसे मैंने आपको पहले बोला, क्योंकि अभी बहुत सारे चांसेस आपको मिलेंगे। यहाँ बहुत सारी लाइक 200,000 से भी ज़्यादा जॉब वैकेंसी जो है वो वैकेंट है, तो आगे भी आपके चांसेस जो हैं वो बनेंगे। तो मैंने रिसर्च करते टाइम इस वीडियो के बारे में मैंने देखा, मैंने सर्च किया, ब्राउज़ किया और मैंने देखा कि जहाँ पर आपको जिस वेबसाइट पे आपको अप्लाई करना है वहाँ पर जितनी भी जो हमारा जो एम्बेसी वेबसाइट्स हैं, VFS के ऑफिसेज हैं, जैसे न्यू दिल्ली में हो गया, बैंगलोर में हो गया और भी बहुत सारी जगह हैं, वहाँ पर इस पर्टिकुलर Visa के लिए सारी अपॉइंटमेंट्स जो हैं वो फुल हैं। मुझे एक भी अपॉइंटमेंट्स देखने नहीं मिली, बट मैं आपको वेबसाइट Link यहाँ पर डाल दूँगी। बेसिकली इधर पर आप अपॉइंटमेंट ले सकते हो। अपॉइंटमेंट जब आप लोगे इस Visa के लिए, आपको अपने साथ सारे डॉक्यूमेंट्स लेके जाने पड़ेंगे। अगर मैं डॉक्यूमेंट्स की बात करूं, लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स जो है वो भी मैं डिस्क्रिप्शन पे छोड़ देती हूँ, बट मैं आप लोगों के लिए रीड आउट भी कर देती हूँ। जैसे वैलिड पासपोर्ट इम्पॉर्टेंट है, आपका जो डिग्री रिकॉग्नाइज्ड है वो इम्पॉर्टेंट है, उसका सर्टिफिकेट, जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं, वर्क एक्सपीरियंसेस हैं, सर्टिफिकेट्स हैं, वो सबका ट्रांसलेशन इंग्लिश में और जर्मन में होना इम्पॉर्टेंट है। और सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि आपको अपना फंड्स लाइक फाइनेंसेस, एक्सपेंसेस जो हैं वो बताने पड़ेंगे, जो कि होंगे 1027 यूरोज़ पर मंथ। इंटू 12 कर लो, ये एक साल का फंड होगा जो आपको ब्लॉक कराना पड़ेगा पहले से, और ये डॉक्यूमेंट भी इम्पॉर्टेंट होगा इस Visa के लिए। और आपको बहुत अच्छे से प्रिपेयर रहना होगा अपने रिज्यूमे के साथ, कवर लेटर के साथ। That means कि आप ये Visa क्यों अप्लाई कर रहे हो और आपके लिए क्या क्या अपॉर्चुनिटी बन सकती है। लैंग्वेज जो भी आपके सर्टिफिकेट्स होंगे, B2 English level की जो प्रोफिशिएंसी है उसके भी सर्टिफिकेट्स या डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो आपको सबमिट करने पड़ेंगे at the time of appointment. और इन सब के बेसिस पर they will decide कि आपको ये Visa मिलेगा या नहीं मिलेगा। जैसे ही Visa मिलेगा आप यहाँ पर आ सकते हैं और जॉब सर्च कर सकते हैं। बेस्ट पार्ट इस जॉब सर्च Visa की मुझे ये लगी या Opportunity card की ये लगी कि आप यहाँ पर पार्ट टाइम जॉब भी कर सकते हैं, पार्ट टाइम जॉब कर सकते हैं। और ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि आप कुछ अपने एक्सपेंसेस जो हैं वो मैनेज कर सकते हैं। आपको पता ही होगा यहाँ पर पर आवर का जो वेज है वो अराउंड 12.18 यूरोज़ है। तो पर आवर आपको इतना पैसा मिलेगा, आप कोई भी जॉब करो यहाँ पर, चाहे वो रेस्टोरेंट में एज ए वेटर की जॉब करो या एज ए डिलीवरी पर्सन की जॉब करो या वेयर हाउस में जॉब करो, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। और ये जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं ये Germany में ईज़िली मिल जाती हैं आप जैसे ही आते हो तो, स्पेशली उन जगह पे जहाँ पर रिक्वायरमेंट्स बहुत हैं, लाइक बिग सिटीज़ में। तो बिग सिटीज़ में बहुत ईज़िली पार्ट टाइम जॉब्स की अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिल जाएगी इवन इंग्लिश के बेसिस पर। और मैं होप ये कर रही हूँ कि अगर आप इस Visa पे आ रहे हो तो आपको ऑलरेडी जर्मन आती है, तो उस बेसिस पर तो आपको कहीं पर भी जो है वो जॉब मिल जाएगी पार्ट टाइम। तो इस तरीके से आप अपने एक्सपेंसेस जो है वो मैनेज कर सकते हो एक साल तक। एक साल तक आपको बहुत ज़्यादा बर्डन नहीं होगा। And I should say that कि आप इतना जो जितना एक्सपेंसेस 1027 यूरोज़ जो है वो आप ब्लॉक करवा रहे हो, उतना जो है वो आप कमा भी पाओगे यहाँ पर। The best thing is, research करते टाइम मुझे ये जो जानने को मिला कि इंडिया से काफ़ी सारे लोग जो है वो Opportunity card को अप्लाई कर रहे हैं। बट पहले भी मैंने आपको कुछ चीज़ें बताई है कि आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हैं वो ध्यान में रखनी है यहाँ आने से पहले। अपना जॉब मार्केट यहाँ पर कैसा चल रहा है वो पता करो। आप जिस प्रोफेशन पे हो, आपको जिसका एक्सपीरियंस है उसकी जॉब्स यहाँ पर है या नहीं है वो पता करो। प्लस मैंने ये जो PDF डाला हुआ है इसमें देखो कि shortage किस किस ऑक्यूपेशन पे है, किस किस जगह पर है। अगर आप भी उसी जगह पर आ रहे हो तो आप बहुत अच्छे से फिट हो पाओगे यहाँ पर। प्लस जर्मन जो है वो भी आपकी यहाँ पर जब आप आओगे तो ट्रांजिशन बहुत ईजी कर देगा। इसके अलावा जब आपका इंटरव्यू होगा, लाइक एम्बेसी में फाइनल जो अपॉइंटमेंट होगी, इंटरव्यू होगा, उसमें भी बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जिसमें आपको बताना पड़ेगा कि आप क्यों मोटिवेटेड हो यहाँ पर जाने के लिए या फिर Germany में जॉब करने के लिए। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, a kind of tips from मेरी तरफ से जब भी आपका इंटरव्यू होगा। मैं ये भी जानना चाहती हूँ कमेंट सेक्शन में कि अगर आप में से किसी का अपॉइंटमेंट जो है वो बहुत जल्दी है इस Visa के लिए तो प्लीज़ मुझसे कांटेक्ट करो क्योंकि मैं आपकी स्टोरी सुनना चाहूँगी। और अगर आप अपॉइंटमेंट ढूंढ रहे हो तो कमेंट करो कि यार हमको नहीं मिल रही है, क्योंकि बहुत जल्दी इंडिया में भी जितनी भी जो सेंटर्स हैं उसमें ये लोग जो हैं अपॉइंटमेंट ओपन करने वाले हैं। तो बेसिकली आपको अपॉइंटमेंट जो मिलेगी वो एम्बेसी में मिलेगी या VFS office में मिलेगी, आपकी जो भी सिटी है उसके आसपास पे, जो भी मेजर सिटीज़ हैं या मेट्रो सिटीज़ में है वहाँ पर उनके ऑफिसेज होते हैं। आपको वहाँ पर जाना पड़ेगा अपॉइंटमेंट के टाइम पे with all the documents and with full of motivation. Well, ये था Opportunity card के बारे में कुछ चीज़, पर मैं कुछ क्वेश्चंस के आपको आंसर करना चाहती हूँ जो मेरे कमेंट सेक्शन में भरे रहते हैं। तो let me clear out those things first. तो हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि एडवांटेजेस क्या हो सकते हैं आपके लिए अगर आप ये वाला Visa apply करते हो और जॉब सर्च Visa apply नहीं करते हो। तो सबसे पहली होती है कि बहुत ईजी है क्योंकि न्यू लॉ है तो एंटर करना Germany में आपको ईजी हो जाएगा। 12 मंथ्स का स्टे रहेगा आपका, जो अच्छा टाइम है आपको जॉब ढूंढने के लिए और वर्क परमिट में कन्वर्ट करने के लिए। अगर आपको काम मिल जाता है तो आपको पर मंथ अराउंड 1000 यूरोज़ की इनकम दिखानी पड़ेगी, जो भी बहुत ज़्यादा नहीं है, लाइक एक्सपेंसेस दिखाने पड़ेंगे, तो आपकी जो सेविंग है उससे आप इतना अमाउंट बता सकते हो। प्लस आप इतना अमाउंट कमा भी सकते हो पार्ट टाइम जॉब से। आप 20 आवर्स पर वीक जो है वो काम कर सकते हो। अब मैंने आपको मिनिमम वेज बताई दी थी, कुछ 12.19 यूरोज़ होती है, उसको इंटू करो तो आप इतना जो है वो कमा सकते हो पर वीक। और आप पार्ट टाइम और फुल टाइम जॉब्स के लिए भी क्वालिफाइड होगे। जॉब सर्च Visa में ऐसे बहुत सारे लिमिटेशंस होते हैं जिसमें आप जॉब नहीं कर सकते हो, पार्ट टाइम जॉब नहीं कर सकते हो, सिर्फ अपनी ही डिग्री के हिसाब से जॉब कर सकते हो। तो ये बहुत अच्छी बात है। The other thing is बहुत सारे जो एम्प्लॉयर्स हैं वो इस पर्टिकुलर Visa को देने के लिए रेडी हैं। तो काफ़ी सारी कंपनीज, काफ़ी सारी इंडस्ट्रीज़ यहाँ पर आई हैं to get into this pool. तो बहुत सारे टैलेंट्स को जो है वो इस पूल से उठाएंगे। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपकी जो एप्लीकेशन है वो सही डायरेक्शन में जाए और सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो आप सही लिखो। तो प्रोसीजर क्या है मैंने आपको ऑलरेडी बताया। लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको एम्बेसी में अपॉइंटमेंट लेना पड़ेगा। अब अपॉइंटमेंट कब मिलेगी वो आपको रेगुलरली चेक करना पड़ेगा। एक टिप ये है, जब यहाँ के 12 बजते हैं रात के तब आप अपॉइंटमेंट चेक करो तो शायद आपको मिल जाए। ये एक टिप है क्योंकि जब मैंने Visa apply किया था तो मैंने इसी टिप के बेसिस पर मुझे अपॉइंटमेंट मिली थी। उसके बाद कब आप Visa apply कर सकते हो, तो जून 1 से आप Visa apply कर सकते हो। एक और चीज़ मैं आपको बता देती हूँ, बहुत सारे सब्सक्राइबर्स हैं वो ये बोल रहे हैं कि जो consultants हैं वो काफ़ी ज़्यादा पैसा चार्ज कर रहे हैं, from 50,000 to 1 lakh rupees. Please don't give that, क्योंकि ये बहुत ही ईजी प्रोसेस है। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो मैं एक सेमिनार वेबिनार जो है वो आप लोगों के लिए अरेंज कर सकती हूँ, सब कुछ बता के कि भाई कैसे कैसे आपको अप्लाई करना है। उसके लिए आपको मुझे कमेंट करना पड़ेगा, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएंगे तो मैं बहुत जल्दी एक वेबिनार जो है वो आपके लिए अरेंज करूँगी।
जो ऑफकोर्स 50,000 से 1 लाख का नहीं होगा जो कंसल्टेंट चार्ज कर रहे हैं, please don't give that. Then कौन कौन से ऑप्शन या एम्प्लॉयमेंट ऑप्शंस हो सकते हैं, जैसा मैंने बोला shortage labour जो है वो बहुत सारी कैटेगरी में है, चाहे वो वर्कर्स कैटेगरी हो गई, चाहे वो टेक्निकल कैटेगरी हो गई, IT profession हो गया, सॉफ्टवेयर इंजीनियर हो गया, डॉक्टर्स हो गए, नर्सिंग मिडवाइफ्स एरिया में हो गया, इंजीनियरिंग सेक्टर में हो गया। तो काफ़ी सारी जगह shortage चल रही है यहाँ पर, इसीलिए बहुत सारे इंडियंस ऑलरेडी मूव कर रहे हैं। बट ये Visa और आप लोगों के एम्प्लॉयमेंट जो पॉसिबिलिटीज़ है वो बढ़ा रहा है। इसके अलावा जो भी इंफॉर्मेशन है वो कैप्शन पे होगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे होगी, जिसमें मैं आपको सारी लिंक्स छोड़ दूंगी कि आपको जैसे मेक it in Germany जो वेबसाइट है, जो ऑफिशियल वेबसाइट है, उस पर भी Opportunity card के बारे में काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन जो वो है लिखी हुई है। जस्ट रीड आउट that ताकि वो आपको और क्लैरिटी दे। प्लस जो diplo.de है उसमें भी काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन है जिसमें बेसिकली बताया है कि आप Opportunity card के बारे में आप अपनी डिग्री कहाँ से रिकॉग्नाइज करवा सकते हैं, वो सारी जो इन्फॉर्मेशन वो है। एंड प्लस आप अपॉइंटमेंट बुक कैसे कर सकते हैं वो। इन केस आपको कोई भी इशू आता है तो आप उनसे कांटेक्ट भी कर सकते हैं, फ़ोन नंबर भी मैं आपको मेंशन कर दूंगी। तो अगर आपको कांटेक्ट करना है और अपना पर्टिकुलर केस जो डिफरेंट है उनको बताना है तो आप सीधे कांटेक्ट भी कर सकते हैं एम्बेसी पे और उन्हें बता सकते हैं। Well, this is it for this video. Hopefully आप जल्दी से यहाँ पर आओ और मैंने जैसा बोला था कि कमेंट सेक्शन में कमेंट करना अगर आपकी अपॉइंटमेंट है, मैं आपका एक्सपीरियंस सुनना चाहूँगी। और अगर आप अपॉइंटमेंट ढूंढ रहे हैं तो भी कमेंट करना। आपके फर्दर क्वेश्चंस हैं इससे रिलेटेड तो प्लीज़ कमेंट करना, क्योंकि ये अभी अभी Visa आया है तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को आंसर करूँगी। अगर बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं तो बहुत जल्दी आंसर करने आऊँगी। And all the best for this visa and मिलते हैं बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग प्लीज़ वीडियो को शेयर करो, सब्सक्राइब करो एंड हाँ, लाइक करना मत भूलना, क्योंकि बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। बहुत मेहनत कर रहे हैं हम लोग आप लोगों को सही जगह पहुंचाने के लिए और सही इन्फॉर्मेशन देने के लिए। Bye bye, take care.